Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी है राजस्थानी रबड़ी मलाई घेवर। बहुत ही ज़्यादा फेमस है राजस्थान में और Gangaur, सिंधारा जो भी ऐसे फेस्टिवल होते हैं ना, सावन, तीज, त्यौहार, तो इन पे तो मतलब घेवर होता ही होता है। और ये हम लोग सिंधारे में भी डालते हैं, तो बहुत ही ज़्यादा मतलब पसंद किया जाता है यहाँ पे। तो इसकी मैं आपको रेसिपी बताऊंगी आज। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन फोर्थ cup घी लेंगे। तो ये दो cup मैदा के लिए मैं वन फोर्थ cup घी ले रही हूँ, जो कि चार बड़े चम्मच के बराबर होता है। तो पहले इसको हम ले लेंगे और फिर क्या करेंगे, एक ले लेंगे आइस। तो आइस से हम अच्छे से इसको रब करेंगे जब तक कि ये अच्छे से फ्लफ़ी और वाइटिश नहीं हो जाता। बहुत अच्छे से ये निकल के आएगा और ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। थोड़ा सा आपको इसको इस तरीके से मथना है। आप चाहें तो ये प्रोसेस मिक्सी में भी कर सकते हैं, जो बड़ा वाला जार आता है ना उसमें आप ये प्रोसेस कर सकते हैं, बट मैं ये वाली प्रोसेस हाथ से ही करना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। और बस इसको अच्छे से इस तरीके से फेंट लें तो आप देख सकते हैं ये वाइट निकल आया है और काफ़ी फ्लफ़ी हो गया है। मतलब वो जो वन फोर्थ cup हमने घी लिया था वो देखो डबल हो गया है साइज़ में। तो बस अब क्या करेंगे, एक मिक्सर जार लेंगे और जो सारा घी हमारा तैयार हुआ है उसको जार में ट्रांसफ़र करेंगे। तो पूरा पोंछ वोंछ कर अच्छे से इसमें डाल लें। आप चाहें तो ये प्रोसेस अगर जार में कर रहे हो तो एकदम चिल्ड वाटर ले सकते हैं, उससे भी आप ये कर सकते हैं। अगर आप आइस नहीं डालना चाहते हैं तो अदरवाइज़ आइस से कर सकते हैं। अब ये दूध जो मैंने लिया है वो भी एकदम चिल्ड है। आधा cup दूध लिया था, एकदम फ्रिज में रखा हुआ ठंडा दूध मैंने लिया और इसको अच्छे से फेंट लिया। तो ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब हम क्या करेंगे, मैंने लिए हैं यहाँ पे दो cup मैदा। तो ये मैं थोड़ी थोड़ी करके डालूंगी और ठंडा पानी डालते जाऊंगी। पानी भी फ्रिज का है और वो थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और इसे घुमाते जाएंगे। तो तीन से चार मिनट तक आपको इसे अच्छे से ब्लेंड करना है। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे मैदा और पानी और एक रनिंग जो कंसिस्टेंसी होती है वैसा सा आपको बैटर तैयार करना है। ये देखिए आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। अभी थोड़ा सा पानी और मैं डालूंगी इसमें और पतला ही आपको घोल इसका बनाना है। तो बस ये हमारा जो घोल है वो तैयार है। और अब हम क्या करेंगे, जो बैटर है वो अभी तो चिल्ड है, लेकिन जैसे जैसे हम बनाएंगे ना तो बाद में चिल्ड रहे ना रहे, इसलिए हम क्या करेंगे इस तरीके से आइस रख लेंगे एक ट्रे में और उसमें हम अपना बैटर रखेंगे ताकि जब तक हमारे घेवर बने तब तक ये ठंडा ही रहे। और ये देखिए ऐसी इसकी कंसिस्टेंसी हो गई है। और अब हम क्या करेंगे, एक इसमें लेमन जूस डालेंगे, एक नींबू का जूस। तो दो cup मैदा के लिए एक लेमन जूस मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ।
तो बस इसको भी स्क्वीज़ करके डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। काफ़ी अच्छा जालीदार घेवर हमारा बनकर यहाँ पे तैयार होगा। बहुत ही ज़्यादा पसंद है हम, हमको तो ये चीज़ बहुत, मतलब हर तीज त्यौहार हम मंगाते ही हैं। तो अभी सोचा इस बार मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ, क्योंकि मैं बनाती भी हूँ ये घेवर। थोड़ा सा मतलब एक दो घेवर जब बनाते हैं ना, थोड़ी सी वो घी गरम ठंडा उसमें थोड़ा हो सकता है पहला घेवर आपका अच्छा ना बने, बट बाकी के घेवर ना अच्छे ही बनेंगे, आप ट्राई ज़रूर करना। तो एक तरफ मैं चाशनी चढ़ा देती हूँ। तो यहाँ पे चाशनी के लिए मैंने डेढ़ cup पानी लिया है और इसमें डेढ़ cup ही मैं चीनी डाल दूँगी। तो एक साइड हमारी चाशनी बनती रहेगी और एक साइड हम घेवर बना लेंगे। तो ये लीजिए, इसमें मैंने डेढ़ cup चीनी डाल दी। अब क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करके हमें चाशनी कैसी बनानी है वो इम्पोर्टेंट है। तो चाशनी हमें बहुत गाढ़ी नहीं बनानी है, ना बहुत पतली बनानी है। जैसे शहद होता है ना, वैसी सी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। कोई तार वार लाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे एक तार की या दो तार की, ऐसा कुछ नहीं है। आपको सिर्फ इसको थोड़ा सा गाढ़ा करना है, जैसा कि शहद होता है वैसी सी। बस एक तरफ वो चला देंगे हम, और एक तरफ ये छोटा लिया है मैंने बर्तन और इसमें मैंने घी डाला है, क्योंकि अभी मैं छोटे घेवर बना रही हूँ। बड़े घेवर की रेसिपी मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, इसका उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी। तो ये देखिए अच्छे से हमारी चाशनी जो है वो बॉईल हो रही है, हल्की हल्की गाढ़ी होना शुरू हो गई है। तो बस इसको एक तरफ हम गाढ़ी कर लेंगे और दूसरी तरफ हम घेवर बनाएंगे। तो ये देखिए आप कंसिस्टेंसी उसकी देख सकते हैं। अभी हमारा घी जो है वो गर्म हो गया है। इसमें जैसे ही गरम-गरम घी में हम ये ठंडा ठंडा घोल डालेंगे तो इसमें अच्छे से जाली बनना शुरू हो जाएंगे। आप देख सकते हैं कैसे ऊपर आ गया। और बिल्कुल आपको धीरे धीरे उसमें डालना है। आप देख सकते हैं एकदम बिल्कुल पतली धार में डाल रही हूँ इसमें। और ऐसे नहीं है कि एक साथ ही आप डाल दें और वो चिल्ला बन जाएगा, बिल्कुल आपके घेवर में जाली नहीं आएगी और नीचे तले पे चिपक जाएगा। तो एकदम पतला आपको उसमें डालना है। और देखिए इस तरीके से हम इसको साइड करते जाएंगे। अगर आपके पास ऐसी कोई लकड़ी नहीं है तो आप चाकू से भी कर सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो बीच में एक होल आपको रखना है और उसमें ही आपको बैटर पोर करते रहना है ताकि चारों तरफ जालियां बराबर जाएं। आप बीच में बिल्कुल सेंटर में डालेंगे इस तरीके से। तो जैसे ही आप सेंटर में डालोगे ना तो चारों तरफ जालियां आ जाएंगी, एक जगह पे ही नहीं आएंगी। और फिर उसको वापस चम्मच या चाकू या ऐसा कोई अगर आपके पास वुडन लकड़ी है तो आप मतलब वुडन छड़ी है <laughs> तो आप ये कर सकते हैं। मेरे पास ये एक जो घोटनी आती है ना उसकी टूटी हुई रखी थी, उससे मैंने किया था, बट आप चाकू से भी कर सकते हैं। और एक चीज़ ध्यान में रखें, जो तले में अगर थोड़ा बहुत भी चिपक रहा है उसको हाथों आ, हाथ आप छुड़ा दें तो वो भी ऊपर जाके ये घेवर के चिपक जाएगा, अदरवाइज़ वो तले में ही चिपका रह जाएगा और फिर घेवर you know अच्छा नहीं बन पाएगा। तो ये कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं इसको बनाने की जो आप मैंने आपके साथ शेयर की हैं। बस ऐसे ही बीच में सेंटर में आप डालते जाएं अपना घोल और बस ये जालियाँ बनती जाएंगी। जितना मोटा आपको घेवर करना है उतने ही लेडल I mean उतने ही आप घोल के चम्मच डालें। बाकी घोल मतलब जितना आप यूज़ करेंगे बैटर उतना ही मोटा होगा घोल आप I mean घेवर आपका। और ये देखिए इस तरीके आपको दिख रहा होगा साइड से ब्राउन होता जा रहा है। तो साइड को ना हम चाकू की सहायता से छुड़ा देंगे। चारों तरफ जो भी चिपका हुआ है उसको चाकू से मैंने छुड़ा दिया, वो क्लिप मैं लेना भूल गई थी। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए हमारा घेवर जो है वो बिल्कुल परफेक्ट बना है। इसको अभी ऊपर से थोड़ा सा और हम ब्राउन करेंगे, उसके बाद हम निकालेंगे। तो इस चाकू से मैंने साइड छुड़ा दिए थे और ये बिल्कुल अच्छे से निकल आएगा। और थोड़ा सा इसको और पका लेंगे हम। तो बहुत मुश्किल नहीं है इसको बनाना, आसान है। थोड़े से टिप्स एंड ट्रिक्स आपको फॉलो करने पड़ेंगे, फिर आपका घेवर जो है वो परफेक्ट बन जाएगा। ये देखिए कितनी अच्छे से मोटाई आई है इसकी। और थोड़ी देर के लिए हम इसको घी के ऊपर ही इस तरीके से होल्ड करके रखेंगे ताकि जो भी एक्सेस घी है इसके अंदर वो निकल जाए। और फिर हम क्या करेंगे, एक जाली लेंगे और उसके ऊपर इसे प्लेस करेंगे, थाली के ऊपर जाली लगा के, ताकि जो भी एक्स्ट्रा घी है और उसमें से ड्रेन होता रहे। तो ये मेरे पास मेरे माइक्रोवेव ओवन की है जो आती है ना उसके अंदर, वही है। और इसको मैं इस तरीके से प्लेस कर दूंगी। ये लीजिए, अब ये एक साइड में रखा हुआ थोड़ा घी और निकल जाएगा इसका। और इतनी देर में हम बाकी के घेवर बना लेंगे। तो वन बाय वन इस तरीके से हम रखते जाएंगे और चाशनी उनमें डुबोते जाएंगे। मतलब चाशनी में आपको डुबोना नहीं है, वो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगी कैसे करना है। ये देखिए एकदम परफेक्ट घेवर बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था घेवर, बहुत अच्छा लगा सबको खाने में। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना। अब लीजिए मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ, मतलब किस तरीके से आपको पोर करना है। तो अभी देखो घी एकदम गर्म है और एकदम गर्म घी में हम डालेंगे तो देखो किस तरीके से ये ऊपर आ रहा है और जाली बन रही है, साइड में भी जालियां बन गई हैं। और आप देख सकते हैं कैसे जालीदार घेवर हमारा बन रहा है।
तो बस थोड़ा सा आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, बिल्कुल आप एकदम पेशेंस के साथ आप बैटर डालेंगे, ऐसे नहीं है कि बिल्कुल आप एकदम से उसमें डाल के छोड़ दें, नहीं बनेगा घेवर उस तरीके से। बहुत पेशेंस के साथ आपको थोड़ी थोड़ी देर में आपको अपना बैटर उसमें पोर करना है, अदरवाइज़ पूरा आपका घेवर जो है वो बिगड़ जाएगा। और साइड से आप इस तरीके से जालियों को हटाते जाएं और एकदम सेंटर में बैटर डालते जाएं। ये लीजिए, देखिए कितना अच्छे से ये जाली बना रहा है, आपको आसानी से दिख रहा होगा एकदम अच्छे से। तो बस यही प्रोसेस आपको फॉलो करनी है। बहुत अच्छे से घेवर बनकर तैयार होते हैं। आपको बिल्कुल भी मतलब मार्केट से लाने की अभी कोरोना में बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। घर पे बनाओ, घर पे खाओ। और जो लोग राजस्थानी नहीं हैं वो लोग भी ज़रूर ट्राई करो इसे, बहुत अच्छी रेसिपी है ये। और हम राजस्थानियों को तो एटलीस्ट I mean बहुत ही ज़्यादा <laughs> फेवरेट है, तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। एक दो घेवर हो सकता है बिगड़े, बट फिर अच्छे से निकल आएंगे। और अगर आप इस तरीके से पेशेंस रख के अच्छे से करोगे तो एक भी नहीं बिगड़ेगा। अगर फर्स्ट टाइम बना रहे हो तो, अगर अदरवाइज़ जैसे मैं बनाती रहती हूँ तो अगर मेरी तरह बनाओगे तो फिर परफेक्ट ही बनेंगे। तो ये लीजिए, देखिए एकदम परफेक्ट हमारा जालीदार घेवर जो है वो बनकर तैयार है। तो ये आप चाशनी की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ऐसी ही मैंने बनाई है। और इसको इसके ऊपर इस तरीके से पोर करेंगे। तो बस चारों तरफ ध्यान रखना है, कहाँ पे चाशनी नहीं गिरी है वहाँ पे भी डालनी है। बिल्कुल हमें फीका फीका घेवर थोड़ी ना चाहिए, मीठा मीठा चाहिए एकदम। तो अच्छे से खुलकर चाशनी इस पर पोर करें, क्योंकि नीचे हमने थाली लगा रखी है तो एक्स्ट्रा जो है वो उसमें ड्रेन हो जाएगी और जितना घेवर सोक कर सकेगा उतना कर लेगा। तो आप बिल्कुल अच्छे से खुले हाथ से उसमें चाशनी लगाएं तो मीठा मीठा घेवर बनेगा आपका, बहुत अच्छे से बनकर तैयार होगा। तो बस सारे घेवर को हम इसी तरीके से चाशनी लगाएंगे और ये देखिए हमारा घेवर जो है वो बिल्कुल अच्छे से मीठा मीठा घेवर बनकर तैयार है। है ना एकदम आसान बनाना, बहुत ही टेस्टी बनता है। ये लीजिए सेकंड, आप सेकंड को देख सकते हैं, देखो नीचे थोड़ा सा वो ना चिपक गया था बीच में, आप देख सकते हैं आसानी से। तो थोड़ा सा आपको इस तरीके से केयरफुल रहना होगा, जो चाकू लेके एक, एक चाकू से तले में से उसको छुड़ाते जाएं और फिर उसको अच्छे से आ, आपको पकाना है। तो ये हमारा सेकंड घेवर भी तैयार है। तो ये देखिए सारे घेवर यहाँ पे बनकर हमारे तैयार हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इन पे लगाएंगे हमारी जो रबड़ी हमने बनाई है वो। तो रबड़ी बनाने की जो आ, प्रोसेस है वो मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कल वाले वीडियो में, तो उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूँगी एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, तो वो आप ज़रूर ट्राई करें। ये मैंने पहले दिन ही बना के रख दी थी फ्रिज में, तो देखिए कैसे गाढ़ी गाढ़ी हमारी रबड़ी बनकर तैयार हुई है। थोड़ा सा टाइम बच जाता है ना घेवर बनाने में, क्योंकि दो घंटे लग गए थे मुझे ये घेवर बनाने में। तो रबड़ी मैंने पहले दिन ही बना के रख दी थी और ये इंस्टेंट रबड़ी है, यानी कि दस मिनट में ये रबड़ी बनकर तैयार हो गई थी। मिल्क पाउडर वाली रबड़ी है। अगर आपको दूध से बनानी है तो वो वाली वो वाला वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, उसका भी मैं लिंक आपको दे दूँगी। तो दोनों ही तरीके से आप बना सकते हो। ये इंस्टेंट है, I am sure सब लोग इंस्टेंट ही बनाना <laughs> चाहेंगे क्योंकि सबको मतलब हर चीज़ आसानी से चाहिए होती है। तो ये देखिए हमने रबड़ी इस पर लगा दी है और इसके ऊपर हम सजा देंगे थोड़े से पिस्ताचियो फ्लेक्स। और ज़रूर बनाना इसे और मुझे बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके साथ शेयर करती रहूँ। तो ये एक घेवर पे हमने रबड़ी लगा दी, ये सेकंड पे हमने रबड़ी लगा दी है, इसको भी हम सजा देंगे। तो रबड़ी वाली रेसिपी ज़रूर देखना ताकि ऐसी ही एकदम अच्छी सी रबड़ी आप बनाकर तैयार कर सको। बिल्कुल दस मिनट में रबड़ी तैयार हो जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो बस जल्दी से बनाओ, जल्दी से खाओ। आ गए हैं सिंझारे एंड Gangaur दोनों ही, तो फिर कब बनाओगे? मतलब टाइम आ गया है बनाने का, तो जल्दी से बना लो और मुझे बताओ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि मैं थोड़े और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर कर सकूँ। Thank you.